आज के इस वीडियो में हम एक बहुत जरूरी, शायद सबसे जरूरी कंसेप्ट डिस्कस करने वाले हैं। कंसेप्ट एक ही है लेकिन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। मैं बहुत सारे एग्जाम्पल्स यूज करूंगा। अगर आपको समझ में ना आ रहा हो, ऐसा लगे तो भी पेशेंस बना के रखिएगा और इस वीडियो को पूरा देखिएगा और तरह-तरह के एग्जाम्पल्स के बाद I am sure कि आपको ये कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। अगर नहीं आता है आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा इस वीडियो के नीचे कि कौन सा एस्पेक्ट समझ में नहीं आया और मैं ज़रूर इस पे एक और वीडियो बना दूंगा, लेकिन ये एक बहुत जरूरी कंसेप्ट है। नमस्कार दोस्तों, stock market classes with Pranjal के इस अगले लेसन में आपका स्वागत है। अब केवल चार पांच लेसन और बचे हैं और आज हम डिस्कस करेंगे एक बहुत इंपॉर्टेंट मेट्रिक की जो आपको हेल्प करेगा स्टॉक्स को वैल्यू करने में। और आज के बाद जो अगले तीन चार लेसन आएंगे वो आएंगे वैल्यूएशन पे। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि Free Cash Flow क्या होता है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जिससे आगे आपको बहुत मदद मिलेगी। तो चलिए आज एक सिंपल एग्जांपल से हम समझेंगे कि Free Cash Flow क्या होता है। जैसे कि आप एचयूएल के केस में देख रहे हैं, free cash flow per share, इस शेयर को आप इस ड्रॉप डाउन को यूज करके आप यहां पे जो टाइप करेंगे वो आ जाएगा। तो आप ड्रॉप डाउन को यूज करके इस पैरामीटर को डाल सकते हैं। तो अब पहले हम ये समझते हैं कि free cash flow per share क्या होता है। देखिए, उसके लिए हमको एक बार ये रिवाइज करने की जरूरत है कि क्यों ज्यादातर कैश फ्लो ज्यादा जरूरी और रिलायबल होता है प्रॉफिट एंड लॉस से। तो हमने ये पहले भी डिस्कस किया है कि जितना प्रॉफिट होता है जरूरी नहीं है वो कंपनी को सारा का सारा प्रॉफिट सच में मिले। जैसे आपने किसी को माल बेचा और आपने अपनी खाते में डाल दिया कि मैंने इसको माल सौ रुपए में बेचा, मेरी कॉस्ट अस्सी थी तो मुझे बीस रुपए का प्रॉफिट हुआ, और वो आपको चेक दे देता है उसके बदले। अब हो सकता है वो चेक बाउंस हो जाए, सिग्नेचर मिसमैच हो, उसके खाते में पैसा ही ना हो और वो पैसा आपको मिले ही ना। तो इसीलिए कैश फ्लो ज्यादा रिलायबल होता है। वो सच में पता चलता है कि जो प्रॉफिट आपने कमाया है उसके बदले पैसा सच में आपको मिला कि नहीं मिला। और अब देखते हैं कि कैसे कैश और प्रॉफिट में फर्क होता है। देखिए, हिंदुस्तान यूनिलीवर का ईपीएस हमें दिख रहा है 27.94, यानी अर्निंग पर शेयर, यानी पर शेयर के पीछे मुनाफा दिख रहा है 27.94। वहीं हर शेयर के पीछे कैश फ्लो पर शेयर, यानी एक शेयर के पीछे कितना कैश सच में आया कंपनी को बिजनेस करके, वो है 26.46, यानी प्रॉफिट पर शेयर डेढ़ रुपए ज्यादा आया, लेकिन वो प्रॉफिट कैश के रूप में कंपनी के पास आया ही नहीं। ऐसा केवल इस साल हुआ है, तो हो सकता है ये कैश डिले हुआ हो और अगले महीने, अगले दो महीने बाद ये कैश आ जाए और ये डिफरेंस कम हो जाए। लेकिन पिछले साल की स्थिति ये थी कि जितना प्रॉफिट दिखा पर शेयर उतना कैश नहीं आया। तो कई कंपनियां आपको ऐसे मिलेंगी जो प्रॉफिट तो खूब दिखा रही हैं, जिनका ईपीएस काफी दिख रहा है, लेकिन कैश आया ही नहीं। और अगर पैसा नहीं आएगा तो इस कागजी प्रॉफिट का मैं क्या करूंगा, मुझे तो सच में पैसा चाहिए। तो इसीलिए हम कैश फ्लो को ज्यादा रिलायबल पैरामीटर मानते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं कि Free Cash Flow क्या होता है। इसके लिए एक बहुत सिंपल एग्जांपल लेते हैं।
आपके पास बीस रुपए थे, आपने दस दस रुपए की दो पेंसिल्स खरीदी और उन दोनों पेंसिल्स को आपने पंद्रह पंद्रह रुपए में बेच दिया। अब दिन के अंत में आपके पास तीस रुपए है, बीस रुपए से आपने खरीदा था, आपके पास अब तीस रुपए हैं, यानी दिन में आपने दस रुपए कमाए, आपका प्रॉफिट अब दिख रहा है दस रुपए, और अब वो आपको तीस रुपए मिले भी, कस्टमर ने आपको पंद्रह पंद्रह रुपए दे दिए। तो अब इस एग्जाम्पल में क्या हुआ कि आपने बीस रुपए की चीज खरीदी थी और तीस रुपए में बेच दी, आपको दस रुपए का प्रॉफिट हुआ और उस कस्टमर ने आपको पैसे दे भी दिए, तो दस रुपए का कैश फ्लो भी आ गया, क्योंकि वो प्रॉफिट जो दस रुपए का था वो कैश के रूप में आपको मिल भी गया। तो अभी ईपीएस और कैश फ्लो दोनों दस दस रुपए है। तो अब जानते हैं कि free cash flow कितना हुआ। देखिए, ऐसा तो नहीं है कि मेरे को एक ही दिन बिजनेस करना है, ज्यादातर बिजनेसेस तो गोइंग कंसर्न होते हैं, यानी हम ये मान के चलते हैं कि ये बिजनेस रोज चलेंगे, रोज व्यापार होगा और ये बिजनेसेस ग्रो करना भी चाहते हैं। तो अब अगर कल को मेरा ये प्लान है कि चलो ठीक है, आज मैंने दो पेंसिल बेची और मुझे तीस रुपए मिल गए, और अब कल जरूरी है कि मैं तीस पेंसिल खरीदूं, क्योंकि रोज ऐसे दो पेंसिल खरीद के दस रुपए कमाने से तो घर चलेगा नहीं, मुझे धीरे-धीरे इस बिजनेस को बढ़ाना है ताकि मैं घर चला सकूं और ये बिजनेस सस्टेनेबल हो सके। तो पहले दिन मैंने दो पेंसिल से दस रुपए कमा लिए, अब मेरे पास तीस रुपए हैं, अब मैं तीन पेंसिल खरीद सकता हूं और ये मुझे घर चलाने के लिए, अपना धंधा चलाने के लिए जरूरी है कि मैं हर रोज ज्यादा माल खरीदूं और ज्यादा बेचूं। तो ऐसे में free cash flow हो जाएगा जीरो, क्योंकि वो जो दस रुपए का कैश फ्लो एडिशनल आया भी, उससे भी ये जरूरी है कि आप पेंसिल खरीदें और अपने व्यापार को बढ़ाएं और अगले दिन आप पैंतालीस रुपए की सेल करें और पंद्रह रुपए कमाएं, नहीं तो दस रुपए रोज की कमाई से तो घर चलेगा नहीं। तो वो जो दस रुपए कैश आया, वो कैश ऐसा नहीं है कि आप उसे उड़ा सकते हैं, आप उसे किसी को गिफ्ट कर सकते हैं, वो कैश आपकी मजबूरी है कि आप उस दस रुपए से भी पेंसिल खरीदें और अगले दिन तीन पेंसिल बेचें, ये आपके बिजनेस की मजबूरी है। यानी वो जो दस रुपए का कैश आया वो फ्री कैश नहीं था, उससे आप जो चाहें वो नहीं कर सकते, उससे आपको पेंसिल ही खरीदनी है। तो देखिए, अब इसको हम रियल वर्ल्ड में समझते हैं कि एक कंपनी है सीमेंट बनाने वाली, उसने सीमेंट बनाया और अच्छे से बेचा और खूब मुनाफा कमाया और उसका कैश भी आ गया। लेकिन साल भर सीमेंट बनाने के बाद उसने देखा कि उसकी प्लांट और जो मशीनरी थी वो काफी खराब हो गई है और शायद उसे नई मशीन्स खरीदनी पड़ेंगी। तो अब उसको अपने प्रॉफिट में से, उसको अपने कैश फ्लो में से एक बड़ा हिस्सा प्लांट को रिपेयर करने में और नई मशीन लगाने में इन्वेस्ट करना पड़ेगा। तो वो हिस्सा जिससे उसको प्लांट की मरम्मत करनी है, कैश फ्लो में से उस हिस्से को माइनस कर दिया जाएगा और उसके बाद जो ऐसा पैसा बचेगा जो सच में सरप्लस है, जिससे वो सीमेंट कंपनी चाहे तो डिविडेंड बांट दे, चाहे तो अपने पास रिजर्व्स पड़े रहने दे, चाहे तो म्यूचुअल फंड में लगा दे, उस पैसे से उसकी बिजनेस की कंटिन्यूटी डिपेंड नहीं करती। प्रॉपर बोनस मनी जिससे उसको प्लांट की मरम्मत या बिजनेस चलाने के खर्चे नहीं उठाने हैं, वो होता है Free Cash Flow, यानी एक्चुअल सरप्लस मनी। तो ये प्रॉफिट भी नहीं होता, क्योंकि प्रॉफिट तो बस सेल दिखाया और प्रॉफिट बुक कर लिया। वो कैश भी नहीं होता, क्योंकि सारा कैश ऐसा नहीं है कि आपके लिए बोनस है। जो कैश आया उससे आपको कुछ ना कुछ इन्वेस्ट करना है ताकि बिजनेस चलता रहे। तो वो सारे खर्चे करने के बाद, बिजनेस की कंटिन्यूटी इंश्योर करने के बाद जो पैसा बचा वो है Free Cash Flow. जैसे इसे और क्लियर करने के लिए अपन फिर से वो पेंसिल वाले एग्जाम्पल की तरफ जाते हैं। मान लीजिए कि अब आप रोज हजार पेंसिल्स बेच रहे हैं, तो आपने दस हजार रुपए की हजार पेंसिल्स खरीदी और पंद्रह रुपए के हिसाब से एक ही दिन में आपने वो सारी पेंसिल्स बेच दी। अब आपके पास दिन की शुरुआत में दस हजार रुपए थे और दिन के अंत में आपके पास पंद्रह हजार रुपए हैं। और अब आपको ऐसा लगता है कि मैं रोज के पांच हजार रुपए कमा लूं, ये बहुत है, मेरे को इससे ज्यादा नहीं कमाना, और रोज इसीलिए मैं हजार पेंसिल खरीदूंगा दस हजार रुपए में और पंद्रह हजार में उन्हें बेच दूंगा। तो अब आपके पास टोटल पैसे आज दिन के अंत में है पंद्रह हजार रुपए, और आपके हिसाब से बिजनेस चलाने के लिए एक हजार पेंसिल बेचना काफी है रोज की, जो दस हजार रुपए में आ जाएगी। यानी अगले दिन आपको बिजनेस करने के लिए अब चाहिए दस हजार रुपए और आपके पास हैं कितने? पंद्रह हजार रुपए। तो अब जो पांच हजार रुपए आपके पास एक्स्ट्रा है, जो आपको बिजनेस में लगाना जरूरी हो ऐसा नहीं है, उस पांच हजार अगर आप जला भी दें तो भी आपके बिजनेस को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये पांच हजार रुपए आपके लिए हो गया Free Cash Flow. इस पैसे से कंपनी कुछ एक्विजिशन कर सकती है, कंपनी कुछ डिविडेंड बांट सकती है। तो ये वो पैसा है जो सच में कंपनी के लिए फ्री है और इसीलिए इसे कहा जाता है Free Cash Flow. और अब बात करते हैं कॉक्स एंड किंग्स की। इस कंपनी में कुछ समय पहले काफी प्रॉब्लम्स आई और इसने लोन लिया हुआ था जिसे ये चुका नहीं सकी, तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आई। इसको देखते हैं और इससे आपको पता चलेगा कि कैसे Cash Flow per share और free cash flow per share आपको गलती करने से बचा सकता है। अगर हम ईपीएस देखें तो ये पॉजिटिव है, दस रुपए पर शेयर, और वही हमको पी एंड एल में भी दिखेगा कि कंपनी ने हर साल 2018 तक मुनाफा कमाया। तो अगर हम जो बोलते हैं ना कि कंपनी मुनाफे वाली होनी चाहिए, लॉस वाली कंपनियों से बचें, तो ये कंपनी भी मुनाफे में थी, खूब मुनाफा कमा रही थी। देखिए हर साल अच्छा खासा मुनाफा ये कंपनी कमा रही थी। लेकिन इस कंपनी में प्रॉब्लम कहाँ था? कैश फ्लो का, ऑपरेटिंग कैश फ्लो। ये वो कैश फ्लो है जो कंपनी रोजमर्रा के व्यापार से जनरेट करती है। तो ऑपरेटिंग कैश फ्लो अगर आप देखिए तो पांच में से चार साल ये नेगेटिव है, यानी कंपनी मुनाफा तो कमा रही थी लेकिन ऑपरेशंस से, कंपनी के बिजनेस से कैश जनरेट ही नहीं हो रहा था और इसीलिए Free Cash Flow भी नेगेटिव था। हालांकि मुनाफा हो रहा है लेकिन Free Cash Flow नेगेटिव है। तो फिर से हम उस पेंसिल वाले एग्जाम्पल की तरफ जाते हैं कि एक हज़ार पेंसिल उसने दस हज़ार रुपए में खरीदी, दस रुपए पर पेंसिल के हिसाब से, और उसने वो पंद्रह हज़ार रुपए में बेच दी, पंद्रह रुपए पर पेंसिल के हिसाब से। और मान लीजिए कि वो जो उसका कस्टमर था, क्योंकि पहचान का था, तो वो बोलता है कि अभी पैसे नहीं है, दो महीने बाद ले लेना। तो अब दो महीने तक कंपनी का खाता कैसा दिखेगा? कंपनी में ये दिखेगा कि दस हजार रुपए की पेंसिल हमने पंद्रह हजार में बेच दी, बदले में हमने चेक ले लिया जो दो महीने बाद लगाना है। तो अब प्रॉफिट तो दिखेगा पांच हजार रुपए का, लेकिन कैश फ्लो अभी नहीं दिखेगा और Free Cash Flow तो बिल्कुल ही नहीं दिखेगा। यानी अगर हम प्रॉफिट पे रिलाई करते तो प्रॉफिट तो उस कंपनी में दिख रहा है, लेकिन दो महीने बाद अगर उस कस्टमर का चेक बाउंस हो जाता है तब हमें पता चलेगा कि कैश फ्लो तो नेगेटिव हो गया। पांच हजार रुपए के मुनाफा आना था, उल्टा दस हजार रुपए खुद की लागत का पैसा चला गया, कैश फ्लो तो नेगेटिव हो गया। तो कॉक्स एंड किंग्स में भी इसी तरह की चीज हुई। प्रॉफिट तो दिख रहा है, लेकिन या तो प्रॉफिट केवल कागजी प्रॉफिट था या फिर सच में सेल्स हुई लेकिन पैसा कभी आया ही नहीं, जो इसके कस्टमर्स थे उन्होंने इसे पैसा दिया ही नहीं। और अब हम समझते हैं कि Free Cash Flow ही क्यों जरूरी है। ये इसलिए जरूरी है क्योंकि कई बार ऐसा होता है कंपनी मुनाफा भी कमा रही है, कैश भी कमा रही है, लेकिन ये हो सकता है कि उसका बिजनेस मॉडल ऐसा है कि उसे बार-बार बिजनेस को मेंटेन करने के लिए पैसा री इन्वेस्ट करते चले जाना पड़ता है। इसका मैं आपको एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल देता हूं जिससे आपको ये काफी क्लियर हो जाएगा। अब हम बात करते हैं एयरटेल की। तो एयरटेल को हम सब जानते हैं, देखते हैं एयरटेल में क्या हुआ। क्या एयरटेल ऐसा बिजनेस है जो Free Cash Flow जनरेट कर पाता है? कैश फ्लो तो एयरटेल में आ रहा है, ईपीएस नहीं है, कंपनी नुकसान में है, लेकिन कैश जनरेट हो रहा है, लेकिन Free Cash Flow कुछ नहीं है। हमने सीखा है कि कैश फ्लो per share होना चाहिए, वो हो रहा है। लेकिन अब आप एयरटेल के बिजनेस को समझिए कि इन्हें हर बार कहीं कोई टावर में खराबी आ जाती है, कभी ब्रॉडबैंड की कोई तार खराब हो जाती है, तो अपने नेटवर्क को, जिस नेटवर्क के दम पे इनका बिजनेस चलता है, उसको मेंटेन करने के लिए हर बार जो भी ये कैश इनके पास आता है उसे इन्वेस्ट करना पड़ता है अपने नेटवर्क को मेंटेन करने में। दिन रात मेंटेनेंस का काम चलता है, सड़कें खोदते हैं, टावर रिपेयर करते हैं। तो इतना कैश आने के बावजूद इस कंपनी का मेंटेनेंस का खर्चा इतना है कि इस कंपनी के पास Free Cash Flow कुछ नहीं है। हर बार जितना कैश आता है वो सारा का सारा इसे इन्वेस्ट कर देना पड़ता है, इनफैक्ट उससे ज़्यादा का खर्चा इसे कर देना पड़ता है, जिस कारण Free Cash Flow नेगेटिव है और बिजनेस को चलाते रहने के लिए एयरटेल को बहुत ज़्यादा कर्जा लेना पड़ा है। 83,000 करोड़ का कर्जा इस कंपनी पे है। वो क्यों? क्योंकि जितना कैश फ्लो आ रहा है उतना काफ़ी नहीं है नेटवर्क्स को मेंटेन करने के लिए, जिस कारण कंपनी का पी एंड एल अकाउंट भी नेगेटिव दिख रहा है और ये कैश कंपनी को फाइनेंस कराना पड़ रहा है, कर्जा लेना पड़ रहा है। तो कैश दिख रहा है क्योंकि कर्जा लिया है तो कैश तो है, लेकिन फ्री कैश कुछ नहीं है। और इसीलिए ज़रूरी है कि हम हमेशा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वेटेज दें free cash flow को। उम्मीद करता हूं आज का ये लेसन आपको इन एग्जाम्पल्स के जरिए क्लियर हुआ होगा। अगर हाँ तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिए, क्योंकि ये एक ऐसा पैरामीटर है जो आपको बुरी कंपनियों से बचा सकता है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आप इसी तरह मेरे साथ और इन्वेस्टिंग सीखना चाहते हैं, इन डेप्थ कंसेप्ट सीखना चाहते हैं, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं अकेडमी ऑफ value investing के कोर्स को, जो अब इंग्लिश और हिंदी दोनों ही भाषाओं में अवेलेबल है। साथ ही अगर आप म्यूचुअल फंड्स के बारे में सीखना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं अकेडमी ऑफ म्यूचुअल फंड्स के कोर्स को, जो भी हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में अवेलेबल है। इसके अलावा अगर आप टिकर को यूज करना सीखना चाहते हैं, अगर आप जानना चाहते हैं कि ticker dot finology dot in का बेस्ट यूज करके आप स्टॉक्स कैसे पिक कर सकते हैं, तो टिकर बाय finology की सोशल मीडिया आईडीज अब आपके स्क्रीन पर हैं, जहां हर रोज हम टिकर से जुड़ी कुछ ना कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स आपके लिए लाते रहते हैं। मैं लाता रहूंगा ऐसे और बहुत सारे videos. This is pranjal kamra signing off. Bye bye.